हेलो बच्चों तो सभी को गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग तो आप सभी का हमारा इस यूटूब चैनल मिशन टूपे आप लोगों का स्वागत है तो बच्चों आज हम लोग क्लास नांत का class 9th का 4 वीडियो करेंगे ठीके हिंदी का 4 वीडियो करेंगे बच्चों इससे पहले आप लोग का 3 और वीडियो हो चुकी है जिसमें 280 plus mcqs को इस स्रीज में पूरा करवाया जा रहा है तो 3 वीडियो में हम लोग 210 question तक complete कर चुके थे ठीके जो exam के point of view से बहुत जादे important है तो चलिए फिर start करते हैं हम लोग और सबसे पहले हम लोग का एक गध्यांस देवा रहता है और गध्यांस को बहुत ही ध्यांसे पढ़ना होता है और पढ़ने के बाद इससे कुछ related सवाल होते हैं इसका आप लोग को सवाब देना होता है तो चलिए इसको लोग पढ़ते हैं पहले पढ़ेंगे उसके बाद ही आप लोग कमेंट करेंगे ठीके उसके बाद ही अंसर आप लोग कमेंट करेंगे तो चलिए सबसे पहला कर हम लोग देखें तो क्या लिखाव देखें हमारे द कारण पूरा वर्ष उमंग भर भर बना रहता है ठीक है तेवारों के कारण पूरा वर्ष जो है उमंग से भरण पुरह हो स्की आगमन के समय तो खेत लहला ército लहाने सकता है मतलब की कि वह ठीजल लह रहाने उनकी कटाई आरव हो जाती है किसान का माने भी फर्फुले तो हो जाता है इसी परकार महापुरुसों की याद में मनाये जाने वाले तेवार हमारे मन को दिसभक्ती एवं गौरव की भावना से सरावोर कर देती है सभी तेवार का एक ही लच्छे है हम सभी तेवारों को मिल जल कर एक साथ हर सो लास के साथ मनाये और उसमें नहित अच्छे विचारों को संपुन समाज में फैलाने में मदद करें जिससे सभी धर्मों के लोगों में एक जूटता की भावना जागरित हो सके ठीके तो यहां ब में अच्छे विचार को फैलाना चाहिए ठीके और जिससे सभी धर्मों को एक जूटता की भावना मिल सके ठीके अब दिखे इससे कुछ रिलेटेट सवाल है इसका आप लोगों को जवाब देना है सबसे पहला नंबर कुशन क्या लिकावा है कौन से तेवहार के समय किसान आननदित होते हैं ठीके तो इसका आंसर आप लोग किजिए फटा फट ठीके इसका आपके पास धार्मी के दिरिष्टी से जुड़े तेवहार महापुरुसों की याद में मनाये जाने वाले तेवहार नौ वर्स के आगमन के साथ मनाये जाने वाले तेवहार इनमें से कोई तो कौन से तेवहार के समय किसान अनन्दित होते हैं मेरे बच्चों तो नौ वर्स के आगमन के समय के साथ जो मनाये जाने वाले तेवहार होते हैं उससे किसान जो है काफी आनन्दित होते हैं काफी खुश होते हैं तो आप्शन वर्सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग question number 2 में क्या लिखाब है कौन से तेवहार हमारे मन में देशभक्ती की भावना जागरित कर देती है तो option A है धार्मिक द्रिश्टी से जुड़े तेवहार महापुरूसों की याद में मनाये जाने वाले तेवहार नव वर्स मनाने का तेवहार इनमें से कोई नहीं तो कौन से तेवहार मन की देशभक्ती की जागरित कर देते बच्चो तो यहां आप देखेंगे है महापुरूसों की याद में मनाये जाने वाले तेवहार हमारे मन को देशभक्ती देशभक्ती यहों गरों की भाना का सरोवर कर देथी है ठीक है अब देखे इसका अंसर क्या हो जाएगा ठीक्ट का ठीक है ऑगे देखिते हम लोग तीसरा नमबर सवाल सभी तेवहार का लच्छ क्या है तो उसमें नहित अच्छे विचारों को पूरे समाज में फैलाना है धार्मिक परचार एवं परसार अनुसासन हिंतक से के साथ खुसी मनाना समाज को दिस ब्रहमित करना तो सभी तेवहार का भी है एक लच्छ हम लोग क्या बताये थे कि उसमें नहित अच्छे विचार को अच्छे विचार को पूरे समाज में फैलाना ही सभी तेवहारों का लच्छ होता है तो आप्सन नमबर A इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा तो हमने देखा कि इसमें 9 वर्स का भी महत्तों के बारे में बतायागए है देश प्रेम का महत्तो भी बतायागए है और तेवहारों का महत्तों भी बतायागए है ठीक है तो 4 नमबर का जो अंसर हो जाएगा आप लोग कर यहांपे addition number C ठीक है option number 6 इसका जो हो जाएगा right हो जाएगा चुकि यहां तेवहार के बारे में ज्यादा important role है ठीक है बाकी तो सभी चीज़ के बारे में बताए गया लेकिन आपको इसमें select करना है कि कौन सा जो है ज्यादा इसमें relate किया गया है तो तेवहारों का महत्तों को ही यहां पे ज अधेजभक्ति या सरावोर ठीक है तो उमंग सब्द का जो परियवाची सब्देबचों इसका जो है उल्लास है ठीक option number 20 का बिल्कुल right हो जाएगा चलिए अब दिखते हैं यहां पे 6-10 तक उच प्रश्न के लिए आप लोगो पढ़ना होगा ठीक इस कवीता को पढ़ना ह तो उसके बाद अप लोग से सवाल पूछा जाएगा तो उसका जवाब देना है ठीक है कैले का मैं जब अकेला होता हूं तो मुझे मेरी माप का प्यार याद आता है सोचकर वक्त के उस दौर को मेरा रोम रोम हरसित हो जाता है याद आता है जब मा मुझे सप्रेम खिलाती थी ठीक है दुलारती हुई सी वह मुझे गोद में बिठाया करती थी नाज नक्रो को भी वो मेरे तब हस हस के उड़ाया करती थी बेटा मेरा सेर बनेगा कहती हुई मुझे दूद पिलाया करती थी ठीक है याद आता है जब मैं कभी डरता था ममता भरे आचल में वो बाया करती थी कितना अच्छा आप लोग एक कवीता है ठीक है अब इसको जवाब देना है ठीक है कवी को अकेले में किसकी याद आते थी बताइए जल्दी से इसका अंसर क्या हो जाएगा मा की पिता की भाई बहनों की दुस्तों की तो सिंपल सी बात है बच्छों इसका जो पाइट अंसर होजागा मा की कवीद को अकेले में किसकी याद आते थी तेमा का याद लए जब लमोग सुरुए क्या लिखिए लाह का शंवाब हाला है तो मुझे मेरी मा की पियार याद आता है ठीक है तो मा की याद थी जब कभी अकेला रहता है दूसरे नंबर सवाल देखेंगे आप लोग इसका सेवन नंबर सवाल क्या लिखाब है नाज नक्रे उठाने का मुहावरे का अर्थ क्या है ठीक तो आपके पास साब प्रेम करना हर तरह की इच्छा पूरी करना सरारती करना नाजुक बनाना ठी इसका अंसर जो होजाएगा बच्छो नाज नक्रे उठाने का सही अर्थ अगरवर निकालते हैं लोग तो इसका अंसर क्या हो जाएगा तो और सी शरारती बनाना ठीक तो कहती थी थी के तो जल्दी जल्दी दूद पीओ ऊपसन भी है दूद पीओ नहीं तो कमजोर हो जाऊँगे अप्शन की है बेटा मेरा सेर बनेंगा बेटा मेरा अफसर बनेंगा वाफषन Dinka इसका रा इनसर कौँ सा हो जाएगा जल्दे से से दूद पिलाया करती थी तो दूद पिलाते समय उनकी मा क्या कहती थी तो बेटा मेरा सेर बनेगा सिंपल सी बात ते देखे जो भी आपका कुशन पूछा गया सब इससे पूछा गया तो टेंसन लेना नहीं है चले नाइन नमबर सवाल अब देखेंगे कवी के डर जाने पर म क्या करती थी उसका मजार्व ऊड़ाती तो इसका पोग समझती थे उसे डांट थे अपने वें आचल में चुपा लेती थी ठीक माते बहुत तो सब्सक्राविकर्ण करें dakina तो जो कवीता है इसका आप क्या सिर्षक देना चाहेंगे जल्दी से कमेंट करके बताओ तो हम देखेंगे अगर बचो तो इसमें से उप्युक्त सभी इसका राइट हो जाएगा चुकि यहाँ पे मा का प्यार के बारे में बताए गया है माता काँचल के बारे में बताए गया तो आप्सान नबर डीस का बिलकुल राइट हो जाएगा चलिए आगे देखते हैं हम लोग खंड खा इसमें व्याकरन है इस व्याकरन से आप लोग को कुछ सवाल है इसका आप लोग को जवाब देना है क्या लिकाव है जो सब्दांस किसी सब्द के पहले जोड़कर उसके अर्थ परिवर्तन कर देते हैं उसे कहते हैं ठीके तो जो सब्दांस सब्द के पहले देखो क्या बोल रहा है सब्द के पहले सब्द के पहले जो जो जोड़ा जाता है बच्चों उसको हम लोग उपसर कहत है और सब्द के अंत में जिसे जोड़ा जाता है और वो अर्थ में परिवर्दान ला देता है उसको हम लोग परते कहते हैं ठीक है तो यहां 11 नंबर का अंसर कौन सा हो जाएगा तो उपसर नंबर एस का बिल्कुल राइट हो जाएगा ठीक है समझ महार है कि नहीं आ रहा है चाहिए ठीक है आगे बढ़ते हैं लोग 12 नंबर सवाल में सुनारीन सब्द में किस परते का प्रियोग हुआ है ठीक है यहां परते का मतलब क्या होता है कि सब्द की जो पीछे लगा है ठीक है अब दिखें यहां लिखा है सुनारीन सुनारीन ठीक है लाश्ट में क्या रह भी हो सकता है ठीक है चलिए आगे देखते हैं अकास का सही परिवाची है ठीक है तो पच्छी गगन धर्ती आग तो अकास का सही परिवाची अगर हम लोग देखें बच्चों तो क्या हो जाएगा सकांसर बता होड़ाफट ठीक है तो इसकांसर जो हो जाएगा आप लोग का आम खाती है वाक्य में ने प्रिसर्ग के परियोग कौन से परिवर्तन होगा ठीक है इसमें आपको बताना है कि ने का परियोग जो हुआ है कहां पे सही हुआ है ठीक है तो सीता ने आम खाई ठीक है पहला लाइन दूसरा लाइन सीता ने आम खाया सीता आम को खाती है सीता से नहीं जाताँ ठीक है तो सबसे पहले देखो option काटना सीखो अपने कट जाएगा सबसे पहले बात चुक्कि यहां पर नेका कहीं प्रयोग यहां पर हुआ है लेकिन सीता जो है बचो यह लड़की है तो खाया खाया होगा या खाई होगा सिंपल से बात है खाई होगे तो यह भी अप्सन कट गया तो आप देखिए यहां पर सीता ने आम खाई अप्सन अबर इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा चलिए आगे अप्सर हो जाएगा आप लोग का अप्सन नमबर भी ठीक है विसेशन अगर इसमें देखे तो चार जो होगा इसका विसेशन होगा अप्सन नमबर बीसका बिल्कुल राइट हो जाएगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं लोग 16 नमबर सुखर राम ने समय पर पूरा किया रचना के अधार पर वाक्य भेध वता हैं तो यह कौनसा हम कै तो इसका राइट अंसर हो जाएगा सरल वाक्य चुकि यहाँ पे ना और का परियोग किया गया है ना तथा का परियोग किया गया है कुछ ने परियोग किया है मतलब राम ने समय पर पूरा काम पूरा किया तो सिंपल सी है सरल वाक्य चलो आगी दुखते हैji 17 नंबर सवाल का लिखा हूं मोहन ने कहानी सुनाई और सोहन हसने लगा रचना के अधार पर वाक्य के भेद बताएं। तो मोहन ने कहानी सुनाई और सोहन हसने लगा। तो यहां पर देखो दो यहां और का परियुख हो गया है मोहन ने कहानी सुनाई और सुहन हसने लगा तो यह क्या होगा क्या रइट हो जाएगा चलो आगे देखें की नौधव 11 होना का सही अर्थ क्या हो जागा जल्द सीकमेंट करके पता से का अंसर हो जाया झाल लड़का अच्छा है इस वादल बदल देने पर विसेशन का क्या परभा पड़ेगा तो अगर इसका विसेशन को अगर हम लोग चेंज करते हैं तो क्या हो जाएगा लड़की अच्छी है लड़की अच्छी है लड़की में अच्छा ही है ठीक है तो अगर लड़का अच्छा है अगर इसके विसेशन में चे क्लस् понимаю कि अगर वह सब्सक्ने ओसको एक गलत हो जाएगा है इसका विल्कुल राइप हो जाएगा बिशसन प्द के द्वारा जिसकी से सता बताय जाती है उस्स क्या गा यहां पर प्रस्तुत गद्यान से को ध्यान पूरवक पढ़ना है और प्रश्णों को 21 से लेके 30 तक का सही उत्तर का चैन करना है मतलब 9 कोशन यहां से ठीक आप देखो इसको हम लोग पढ़ते हैं उसके बाद इससे रिलेटेट जो सवाल होंगा उसका हम लोग सवाब देंग ना तो कोने किरिया करम में ना ही यौग बैराग में खोजी होई तो तुरते मिले हैं पल भर की तलास में कहें कबीर सुनो भाई साधो सब स्वास की स्वास में तो यह जो कवीता लिया गया है वच्छो आप लोग का बुक से उठाया गया कवीता है ठीके सक्षिया पद जो आपको सबद है ठीक है चैप्टर नाइन से लिया गया है अब दिखें से कुछ रिलेटेट सवाल है इससे आपको जवाब देना है ठीके प्रस्तुत पद के रचनकार कौन है तो कभीरदास तुलसीदाद रैदास सुर्दास ठीके तो इसका जो राइट अंसर हो जाएगा बच्चों जल्दे से कमेंट बताओ ठीके तो इसका राइट अंसर हो जाएगा कौन से पद से लिया गया है ठीक है तो यह कभीरदास इसका रचनकार है ठीक है इस पद का तो आप्शन बर इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा आगे बढ़ते हम लोग 22 सवाल मनुस से किसी ढूंड रहा है धन को परसिद्धी को इस्वर्य को या इस्वर को ठीक है तो मनुस से किसे ढूंड रहा है बच्चों ठीक है तो मनुस से जो ढूंड रहा है वो इस्वर को ढूंड रहा है किसको ढूंड रहा है इस्वर को ढूंड रहा है अप्सन बर डीस का बिल्कुल रा आप लोग का अप्शन वर भी ठीक है वैरागे वैराग का मतलब क्या है वैरागे चले आगे बढ़े तेम लोग 24 नमबर सवाल क्या रिका पद में किन दो तिर्थ अस्तलों के नाम आए है काबा और कासी काबा और कैलास मक्का और कैलास इनमें से कोई नहीं तो इसमें कोई दीखेंगे यहां पर ना काबै और कैलास में मतलब कि काबा और कैलास दो तर्थ अस्तल के बारे मैं भताया तो यहां पर कॉन सहरों asyou का रहत है ए बच्छों तो तो यहां option देख सकते हैं, इस वर सभी जीवों में कन कन में रहते हैं, इस वर कहीं नहीं रहते हैं, हम सांस लेते हैं, सांस लेने में हमें तकलीफ होती है, ठीके, तो इसका अंसर बते हैं कौन सा हो जाएगा, तो इसका अंसर जो हो जाएगा बच्चो, इस वर सभी जीवों म कन-कन میں रहते हैं चलिए 26 सवाल दखेंगा लोग मांसरोवर में कौन विहार करते हैं ठीक है तो मचलियां हन्स मगर मचश या मनुस्य से dal ठीक है तो मांसरोवर में कौन विहार करता है वच्चों चैंगे यह आपको बताना है तो इसका जो अंसर हो जाएगा इसका जो अंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा हंस ठिक है मांसरोवर में कौन विहार करता है तो हंस घरता है अप्सन नवेर इस का बिल्कुल रइट हो जाएगा चलिए आगे देखते हैं लों अगले सवाल कभिरधास का कभ editing का और कहां हुआ था मेरे बच्चों ठीक है तो यहां आपके पास 1398 इस्वी कासी में 1398 इस्वी बनारस में 1298 मतूरा में या फिर 1298 उज्जैन में ठीक है तो इसका अंसर जो हो जाएगा आप लोग का 1398 ठीक है कब 1398 कासी में इसका जन्म हुआ था कभीर दास का तो आपसान इसका विल्कुल राइट हो जाएगा आगे देखिया 28 नंबर सवाल इन में से कभीर की रचनाओं का संगरह कौन है बीजक सहित लहरी कावे रसाया ड्रमायन ठीक है तो कभीर के रचनाओं का जो संगरह है वो किसमें बच्चों तो बीजक में है तो आपसन नबर इसका विल पाका पके कार्थ क्या है तो पच्वे पच्च आपसन बड़ इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा चले तीस नंबर सवाल आप देखेंगे संसार को किसके समान बताया है हाथी के समान चीटी के समान कुत्ते के समान बिल्ली के समान तो संसार को जो बच्चों किसके समान ब सब्सक्राइब करना है और गद्यांस को पढ़ना है और इसके बाद इससे सवाल होंगे इसका जवाब देना तो आप देखेंगे यहाप एक गद्यांस के सामने फिर वही वही सूखा भोसा लाया गया दोनों चुपचाप खड़े रहे घर के लोग भोजन करने लगे उस वक्त छोटी लड़की दो रोटियां लेकर लिये निकली और मुह में दे कर चले गई उसे एक रोटी इनकी भोग तो क्या सांथ होती पर दोनों के हृदे को मानो भोजन मिल गया यहाँ भी किसी सज्जन का वास है तो यह लग रहा है कि यह दो बाइलों की घर कहा आएं गया कि अध्यान से ठीक है तो यह सारे तो अब पढ़े हैं घिक हैं आगे भी does पढ़ लेते हैं क्या लड़की भाय्रों की थी ठीक है उसकी माँ मर चुकी थी। की का पापा का ना भाहर रह था ठीक है उसकी मां मार चूकर इस लिए इन से एक परकार का आत्मिता हो गई थी थी तौह टो बैलो से बहुत प्रेम करती थी जो लड़की थी ठीक है यो बहुत प्रेम करती थी किस्से बैलो से चले आगे देखते हैं दोन Smile दिन भर जोते जाते डंडे खाते आयते साम को थान पर बांद दिये जाते और रात को वहीं बालिका उन्हें दो रोटियां खिला जाती तो दो रोटि कौन खिला देती थी छोटी लड़की आगे देखे प्रेम के इस परसाद की बरकत थी कि दो दो गाल सूखा भूसा खा कर भी दोनों दुरूबल ना होते थे मगर दोनों आखों में रूम रूम में विद्रोह भरा हुआ था तो यह आपका दो पैलों कथा से गद्यांज देवाब देखें से कुछ रिलेटेड सवाल इसका आपको जवाब देना है तो सबसे पहला लाइन देखेंगे 31 नमबर क्या ल देखेंगे लड़की की पिता का नाम क्या था तो गया जूरी भैरों इनमें से कोई नहीं तो इसका अंसर क्या हो जाएगा इसका अंसर जो हो जाएगा बच्चों आप लोगों का भैरों ऑप्सन बर सीस का विल्कुल राइट हो जाएगा लड़की के पिता का नाम भैरों और और सी से स्कासे ऻ्याया कोस्ता इस उसे mass करते हैं तो अगर चूछते हैं shuffle ंबने सावाल दोनों बैया 건 के साथ याता है था वेठी जोते जाते और डंडे खाते थे वे दिन भर आराम करते वे दिन भर खाना खाते थे दिन भर सोते थे ठीके तो इसका अंसर कौन सा हो जाएगा दोनों के वाइलों के साथ बहुत बूरा वेभार होता था क्या होता था दिन भर जोता जाता था और फिर डंडा भी खाता था तो प्रेमचंद्र रहुल साश्कृतन जाविर हुसाइन चप्ला देवी तो इसका अंसर कौन तुछोड़ी में चोड़ी में चोंगी में ठीके तो टिबद के ऑरते जो है चाय किसमें कुड़ी थी ठीक है ऑप्सन वर भी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा आगे देखते हैं आप लोग यहां पे 37 नंबर सवाल लेखक लेखक गलत रास्ते पर कितने मिल चल गया तो मिल डेढ़ मेल एक मेल दो मेल तीन मेल ठीक है तो 37 का जो आंसर हो जाएगा बच्चो लेखक जो है गलत रास्ते पर कितना मिल चल गया तो डेढ़ मेल आपसन नंबर एसका बिल्कुल राइट हो जाएगा 38 नंबर सवाल देखेंगे आप लोग क्या लिखाब है सेकर विहार में कंजूर बुद्ध वचन अनुवाद कितनी सहस्त लिख्यां पोथियां थी ठीक है तो 101, 102, 103, 105 तो इसका राइट अंसर जो हो जाएगा बच्चो एक सो तीन पोथियां कितनी पोथियां एक सो तीन पोथियां और सिसका बिल्कुल राइट हो जाएगा 49 नंबर सवाल देखेंगे आप लोग क्या लिखाब है लेखक लंड कोर के मार्ग में अपने साथियों के साथ किस कार जल्दी से बताओ इसका अंसर जो हो जाएगा और रास्ता भटक गया चलो आगे देखते हैं हम लोग अगले सवाल विरिंदावन की नदी का सावला पानी किसकी याद दिलाता है या सोधा जी क्रिष्ण जी गोपियां जी की बलराम की ठीक है तो विरिंदावन की नदी का जो सावला पानी जो है किसकी याद दिलाता है तो क्रिष्ण का याद दिलाता है आपसा नमबर 20 इसका बिल्कुल र और करेंगे तो इससे पहले आप देखिए आप गध्यांस दियावा है इस पढ़ने के बाद इससे कुछ सवाल होंगे उसका आपको जवाब देना सबसे पहला लाइन में आप देखते हैं क्या लिकाब किसी भी काम को जब हम समय पर पूरा नहीं करते हैं तब उसका महत तो अ तो वह उपवास का पात्र बन जाता है बिल्कुल कि चिडिया जब खेत चुक गया ठीक है और उसके बाद जो उसका मालिक है रखवाला है वो फिर सुरच्छा कर रहा है कि ऐसे करेंगे तो नहीं चुकेगा तो एक तरह से क्या बन जाता है उपवास का पात्र बन जाता है उसके देर की गए परियास सब बेकार हो जाते हैं तो परिस्रम का गवरफ तभी है जब उसका किसी को लाब मिलेगा तभी परिस्रम करो ठीक है इसी कारण यदि बादलों का जल क्रिसक की फसल को फलने फुलने में मदद नहीं करता तो उसका बरसना बैरत है मतलब कि बादल जल कि किसान के लिए फसल फुलने में मदद नहीं करता है तो फिर बरसना वेर्थ है बेकार है ठीक है बादल जो बरसता है कि रिसक लोग को फसल वगएरा में लाव हो सके हैं न और नहीं जब समय पर नहीं बरसा तो बेकार है वेर्थ है बरसना फिर आउसर का सदोप्योग नहीं करने वाला व्यक्ति बाद में पढ़ता है तो जब उपर्चिनिटीव मिलता है ठीक उस समय कोई भी चीज को आप लोग को प्योग कर लेना चाहिए अगर नहीं कर पाते हैं तो बाद में आपको पढ़ना पढ़ता है जैसे कि अभी आप लोग को मौका मिल अब अपर्चिनिटीव मिल रहा है कि आप अभी पढ़ बहुत अपसर को नहीं करते हैं तो इससी चीज को औसर का सदुप्योग नहीं करने वाले व्यक्ति बाद में पच्टाना पड़ता है अब दिखे इससे कुछ related सवाल है मेरे बच्चों ठीक है अब इसका आप लोगों को जवाब देना होता है तो पहला नंबर यहां लाइन देखे काम का महत्तों बढ़ जाता है जब उसको भा का समय पर पूरा काम कर देते हैं तो वह उसका महत्तों बढ़ जाता है ँचले नंबर सवाल दिखेंगा आप लोग खेत का वह खेत में काम करता है तो इसका जो राइट अंसर हो जाएगा कौन सो हो जाएगा तो ऑप्शन बीस का राइट हो जाएगा खेत की रखवाली करता है चलिए आगे बढ़ते हैं लोग परिश्रम का गौरव किसमें है ठीक है जब प्रियास फीफल हो जाएगा जब हानी उठानी पड़े जब उसका लाब किसी को मिल सके जब परिश्रम का गौरवнем सके सब्कित है अ मुलत करें तो इसब परिव रहें किसी को मिल नहीं है ठीक है ठीक है परिश्रम कोई भी प्रम कर लोड़क庭 है परिश्रम कर रहे और उसका लाव किसी को मिले तब समझो कि हाँ परिश्रम जो किये हैं अच्छा किये हैं ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं लोग फूर नंबर सवाल में कहले का बादल का बरसना कब बेकार है जब गर्मी सांथ हो जाए फसल को लाव ना पहुंचे किसान ख्वाला तो किसान का परियवाची सब्द अगर देखें आप तो क्या हो जाएगा इसका अंसर बिलकुश तो इसका अंसर हो जाएगा क्रिशक ठीक है गई आगे देखते हैं लोग एक पद्यांस दिया है कवीता को आप लोगो धिंद्यांसे पढ़ना है उसके बाद इससे related सवाल होंगे उसका आपको जवाब देना है ठीक है तो यहां पर देखिए आप लोग क्या लिकावाई सच है विपती जब आती है ठीक है प्राबलम आती है विपती मतलब प्राबलम ठीक है हाँ कायर को ही दहलाती है ठीक है तिसरे लाइनाप का सुर्मा नहीं विचलित होते छनम एक नहीं धीरज खोते ठीक है विगनो को गले लगाते हैं काटों में राह बनाते हैं मुख से ना कभी उफ कहते हैं संकट का चरन ना गहते हैं जो आप पड़ता है सब सहते हैं उद्योग निरत नित रहते हैं सूल का मुल नसाने का को बढ़ खुद विपती को छाने को कौन विग्न ऐसा जग में ठिक सके वीर नर के मग में खम ठोक ठेलता है जब नर परवत के जाते पाँ उखड मानो जब जोड लगाता है त देखें लिए आपका पद्यांज देवा था इससे कुछ related सवाल यह जवाब देना चाहिए बिपती आने पर कौन डरते हैं तो विपती आने पर कौन दरते हैं विपती आने पर कौन विचलित नहीं होते तो सुर्मा कायर डर पोक दुखी तो इसका नसर जो हो जाएगा पत्त्त कर जाता है मतलब कि आप खुब मेहनत करो पःचिक तो प्त्तर को भी पानी मेंट्टेश मुझे अना चलिए आगे दिखते हैं नाइ STF लिखें caution फूल पती फल काटा ठीक है तो सूल का परिवाची सब्द जो होता है बच्चो वह होता है काटा ऑप्सन बड़ी इसका विल्कुल राइट हो जाएगा मानो सब्द का विलोम क्या है तो मनुष्य से जानवर दानों देवता इसका अंसर कौन सो हो जाएगा मेरे बच्चो ठीक सब्द के पहले लगता उसको उपसर्व कहते है तो सूं गंद में पहला सब्द क्या लेके होसो सूं मतलब कि इसका उपसर्व सब्सक्राइब जोड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन ला देते हैं उसे कहते हैं तो यहां पर सब्सक्राइब जोड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन ला देना उसको क्या करते हैं बच्चों लोग इसका जल्दे से वताइब सब्सक हो जाएगा आगे बड़ते हैं यह थि नभर टेने पानी सब्सका पर्यवाचिए नदी अगनी जल बादल अगर पर्यवाची फूथ सा हो जाएगा तो इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा ठीक है जल जल है इसका पानी का परियवाची सब चले चावदर नबर सवाल देखते हम लोग निमने में से सही सुर्ती सुरूती समर्त संभिरनात्मक सब्द युग्म कौन सा है ठीक है तो अन्य दूसरा अन अनाज ठी करें अन्य मतलब भोज अन्य मतलब भोजन अन्य मतलब अन्य मतलब भोज निमतलब mol तक है तो इसमें दिखें आप्प्सNew तो डुसरा उब elf नमतलब डूसरा और अन्य मतलब होता जाएगा आगे देखते हैंवाचे लगवी सवाल के दिये जलना मोहावरे का सही विकल सिनल्प क्या होगा कि लिए सबाइंट सीमें जल्म के अर्थ निकल रहा है तो आगे देखते हैं लोग सवाल राम परती दिन विद्याले जाता रचनल प्र उप्पूट पहीं को सब्रएव hält तो सिम्पल सी लग रहे हैं बच्छों सब्साइब सोय एक थिस रौ मोइच्टा में है और राधा नाचती यूद्यों सब्सेख रचनल कोुण करें और लग गया है मोहन गाता है और राधा नाचती है ठीक है और लग गया है यहां पर समिक्त वाक्यों को मिला करके लगे संग्या सर्विसेस्टा विसेस्षा बताता है वें विसेस्षन गलते हैं और लड़का अच्छा है और लड़की क्या होगे लड़कि जब लड़का अच्छा है एक प्राइए तो लड़की क्या होगी बता इसका कमेंट करके जल्ले से तो अच्छी होगी ठीक है लड़का अच्छा है और लड़की अच्छी है ठीक अप्सटो इसका बिलगल राइट हो हो जाएगा लड़के लंबे हैं और सिसका विल्कुल राइट हो जाएगा ठीक है अब देखिए यहां से पाठ यह पुष्टक से कुश्चन है अब इससे आपको दिया वाय है इस पद्यान को पढ़ेना है बहुत द्यान से और उसके बाद आप लोग को जवाब देना है संतो भाई आई ग्यान की आंधिरे भरम की टाटी सबय उडानी माया रहेना बांधी हिती चित की दवय थोनी गिरानी मोह बलिंडा तूटा तृष्णा छवी परी घर उपरी कुभदी का भांडा फूटा आगे देखिए जो वो जुगती करी संतो भांधी निर्चू चुए ना पानी कूड कपट का आया का निसकया हरी की गती जब जानी आधी पीछे जो जल बूठा प्रेम हरी जन भीना कहे कबीर भान के प्रगटे उदित भाया तम खीना तो यह आपका पद्यांस दिया वा है आपके वुक से अब इससे कुछ रिलेटेट सवाल इसको आपको जवाब देना है प्रस्तुत पद के रचनकार कौन है तो आप्सन सुर्धास कबीर दास तुलसिदाद रहधास ठीक तो इसका आंसर जो हो जाएगा बच्छों इसका इसका रचनकार है ठीक एसका भीत तक वारदास भीसका बिलकुल राइट हो जाएगा आगे दिखियां आप लोग ग्यान के आंधी का भकतो को जीवन पर क्या परभाउप यह मनुस्य का भरम दूर हो जाता है माया से चुटकारा मिल जाता है मनुस्य की आग्यानता दूर हो जाती तो ग्यान की आंधी का भक्तों का जीवन पर क्या परभाप पड़ता है मेरे बच्चों तो इसका अंसर फटा-फट किजे तो इसका अंसर जो हो जाएगा बच्चों संका भरम का अर्थ क्या है संका ऑप्शन पर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा तुनी गिरानी मोह बलिंडा तूटा तो इसका मतलब हो गया सवार्थ और मोह दोनों समाप्त हो गया ऑप्शन पर बिल्कुल राइट हो जाएगा तम का परियवाची क्या है तो रोस्नी अंधेरा उजाला भ्रम तो तम का जो परियवाची सब्द जो है बच्चों अंधेर Чтоб करें आगे देखते हैं लोग कभीर की कभ और कहां मानी जाती तो भान्द्रसौटारामें मगहर में अज़े कासी में श cur buradan' और कासी में तेरह सौनबर में मगहर में तो इसका अंसर कौन से हो isolवाड़ा और झे пост sab कबीर की मिरित्यू कब और कहां हुई बच्चों तो इसका हुआ 1518 इस्वी मगहर में आपसन नमबर एसका विल्कुल राइट हो जाएगा तो 27 का जो आंसर हो जाएगा बच्चों तो इसका अंसर जो हो जाएगा मोती आपसन वर एसका बिल्कुल राइट हो जाएगा कबीर ने हस्ती किसे कहा है तो संसार को ग्यान को अग्यान को मुर्कों को तो कबीर ने हस्ती किसे कहा मेरे बच्चों ठीके तो कबीर जो संसार को हस्ती बोला है तो आपसन वर एसका बिल्कुल राइट हो जाएगा साध्यों किसकी निंदा करते हैं तो साध्यों किसकी निंदा करते हैं सजनों की दुर्जनों की गरीबों की अमीरों की तो साध्यों किसको निंदा करते हैं निंदा मतलब बेज़ती करना तो साध्यों किसका बेज़ती करते हैं तो दुर्जनों का आपसन नवर भी इसका बिल साथ रहते रहते दोनों का भाईचाना भी हो गया था दोनों सा मने सामने या आसपास बैठे वे एक दूसरे में मुर्च भास में विचार वी नहीं करते थे द подумव wnu aye दोनों गश्वी के बात को समझ लेते थे तक अब दिखें से कुछ सवाल इसका आप लोगों को जवाब देना प्रस्तुत गद्यांस किस पार्ट से है ठीक है तो दो बैल कहां थे बच्चों दो बैलों की कता आप लोगा चैप्टर इसी में आप लोगा इस गद्यान से आप लोगा पैराग्रफ उठाए गया तो आप आप सब्सक्राइब करने वाले बिल्कुल सही है चलिए तैस्ट नमबर सवाल देखेंगा आप लोग बैल किस जाती के थे देसी देहाती पहाड़ी पच्छाई ठीक हम लोग फर्श्ट लाइन में पढ़े थे दो बैलों किस जाती के थे तो पच्छाई जाती के देख पर सामें तो दोनों बैल अगर एक दूसरे से बाच्छित करते थे और अब बहुत करते थे बच्छों ठीकिए बश्तर सवाल देखेंगा आप लोग तो घरी ना हो गया भाई-चारा हो गया नफरत हो गया दुख हो गया तो इसका अंसर क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जा औरहल संस्क्रितियान जाविर हुसाइन महाद girls 36 और ते बनेशाएं से यह लाहाँ का पार्ट से सदी कुछ तो समित सुमति हो राइट हो जाएगा ठीक है चले 38 सवाल देखेंगे आप लोग मैं अब पुस्तकों की भीतर था नीचे दिये गए विकल्पों में कौन सा सही है तो चार अपसन है यहां पे लेखक पुस्तकों की सेल्फ के भीतर चला गया लेखक के चारों और पुस्तक ही थी पुस्तक में प बच्चों इसका मतलब जेल्फ को लेखक पुस्तक पढ़ने में पुरध्यान दे़िया पढ़ने में पुस्तक पढ़ने में ठीक है 49 सवाल किया है सावले सपनों की याद पात्फ के लेखक के किस फरसे पच्छी विघ्ञानी का चित्र प्रस्तूत किया सर्भीर अपनों की याद में पार्ट में लेखा किस प्रसिद पच्छी विज्ञानी का चित्र प्रस्तुत किया है बच्छों तो सलीम कर अलीका तो अपसा नवर सब्सक्राइब तो यह था बच्छों आज का इंपॉर्टन सवाल मुझे उमीद है कि आप सभी कोई वीडियो बहुत पसंद आया होगा तो हमने पहली वीडियो में क्या कंप्लेट किया तो पहली वीडियो में अधर तीन वीडियो में लोग 280 कंप्लेट किया ना पहला वीडि एक सो तीस से लेके हम लोग 210 तक किये और चौता वीडियो में हम लोग 210 से कितना तक किये ना चीजोड़ो तो 210 कुश्षन मतलब यतना टूटल कुश्षन हम लोग हिंदी का हम लोग पूरा कंप्लेट कि ठीक है मुझे उम्मीद है कि आप सभी को यह वीडियो बहुत लगना चाहते तो वह भी आपका यह चैनल पर डाला हुआ है तो आप देख सकते हैं विजिट करके और भी अप प्रिविएश मॉडल पेपर प्रिविएश कोश्चन पेपर आप देखना चाहते हैं आप विजिट कर लो कि एक बार हमारे चैनल को ठीक आप को आपको अहां पर सब मिल जाएगा और अपने एक्जाम को विजिट करो देखो और अपने एक्जाम को बहतर बनाओ चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू सो मच